Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे दो लेयर वाले गरारे की कटिंग और स्टिचिंग करना। बहुत इजी तरीके से जो है मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। हेल्पफुल रहे और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम लोग जो है वो शुरू करते हैं वीडियो।
तो जी इसको बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर जो है साढ़े तीन मीटर का फैब्रिक लिया हुआ है। यहाँ पर मेरे पास जो है दो टुकड़े हैं, एक ये इस तरह से जो है टुकड़े में मेरे पास फैब्रिक है और ये हमारा करीबन तीन मीटर है और ये करीबन हाफ मीटर होगा। तो यहाँ पर जो है टोटल मेरे पास साढ़े तीन मीटर फैब्रिक है, तो इसी की हेल्प से जो है हम लोग ये बनाएंगे। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं। साइड में जो आप लोग मेजरमेंट देख रहे हैं ना, इसके अकॉर्डिंग जो है हम लोग इसको कटिंग करेंगे। तो चलिए हम इसका मेजरमेंट देख लेते हैं।
हाँ जी, तो यहाँ पर ना मैंने रफली जो है गरारे की ड्राफ्टिंग कर ली है ताकि मैं आप लोगों को समझा सकूं कि जो हमारी लेयर्स हैं और जो हमारा अपर पोर्शन है उसको हम लोगों ने जो है टोटल लेंथ में से किस तरह से डिवाइड करना है। ठीक है जी, तो जो हमारी टोटल लेंथ है वो है थर्टी नाइन इंच। ठीक है, और जो हमारा थाई वाला एरिया होगा ना, इधर से कमर से लेकर नीचे यहाँ तक जो हमारा नी लेंथ होगी वहां तक हमने जो है वो मेरी आ रही है यहाँ पर सेवनटीन इंच। ठीक है जी, तो अब जो ये हमारा घेरा रह गया नीचे का, ये हमने निकालना है ये वाला पोर्शन। ठीक है, तो हमने क्या करना होगा, टोटल जो हमारी लेंथ होगी ना, जो हमारी टोटल लेंथ है उसमें से हमने जो है सेवनटीन इंच जो हमारी नी लेंथ है ना, ऊपर कमर से लेकर नीचे तक नी लेंथ, उसको हम माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा। तो थर्टी नाइन में से अगर हम सेवनटीन माइनस कर देंगे तो आ जाएगा हमारा ट्वेंटी टू इंच। तो जो हमारा घेरा वाला पोर्शन है वो आ गया हमारा ट्वेंटी टू इंच का। ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, जो हमारा ट्वेंटी टू इंच है ना उसको हमने डिवाइड कर देना है टू से, तो आ जाएगा हमारा इलेवन इंच। तो एक जो हमारी ये वाली लेयर होगी वो होगी इलेवन इंच की, और जो हमारी ये वाली लेयर होगी दूसरी वो भी होगी इलेवन इंच की। ठीक है जी, तो इस तरह से जो है हम डिवाइड कर लेंगे। तो जो हमारी नी लेंथ है वो है हमारी सेवनटीन इंच। ठीक है जी, और जो हमारे पार्ट जो लेयर हमारी बनेगी वो 11 इंच और 11 इंच की बनेगी। तो हमने क्या करना है, जो हमारा 17 इंच है ना उसमें हम एक इंच और ऐड कर लेंगे तो ये हमारा 18 हो जाएगा फॉर स्विंग मार्जिन। ठीक है ना, सिलाई में भी तो हमें मार्जिन चाहिए होगा ना, तो उसके लिए हम एक इंच ऐड कर लेंगे। और जो हमारी लेयर्स है ना उनको भी हम लोग जो है एक एक इंच और ऐड कर लेंगे तो ये हमारा ट्वेल्व इंच हो जाएगा। तो ट्वेल्व इंच हमने ये लेना होगा और ट्वेल्व इंच हमने ये लेना होगा। ठीक है जी, तो I hope कि आप लोगों को जो है अच्छे से समझ आ गया होगा। अब चलिए जो है हम इसकी कटिंग करना शुरू करते हैं। तो जी सबसे पहले हमने जो है अपर पोर्शन कट करना है नी लेंथ तक का। तो उसके लिए देखिए हम अपने फैब्रिक को इस तरह से ऐसे जो है पूरा खोल लेंगे। ये हमारा सीधा साइड है तो इसको हम अंदर रखेंगे क्योंकि हम हमेशा उल्टे फैब्रिक पर जो है मार्किंग करते हैं। तो देखिए इसको मैं ऐसे डबल फोल्ड करूंगी इस तरह से। और अब इसी को जो है मैं फोर्थ फोल्ड कर दूंगी क्योंकि मैं फ्रंट और बैक एक साथ कट कर रही हूँ नी लेंथ तक का। तो देखिए इस तरह से जो है हम इसको फोर्थ फोल्ड कर देंगे। बिल्कुल अच्छे से जो है आपने इसको बिछाना है, कोई भी जो है श्रिंक वगैरह, सिकुड़न वगैरह ना रहे आपके फैब्रिक में, आयरन कर लेना अच्छे से। तो ये वन टू थ्री फोर, तो मैंने इसको चार तह में बिछा दिया है इस तरह से। अब जो है सबसे पहले हम जो इसमें बेल्ट लगाएंगे ना, इलास्टिक लगाएंगे, उसका निशान लगाएंगे। तो देखिए उसके लिए जो है मैं इस तरह से ऐसे दो इंच पर ऐसे निशान लगा दूंगी दोनों साइड से, ये देखिए इस तरह से। और अब इस निशान को जो है हम इस तरह से ऐसे मिला देंगे तो जी ये जो है हमारे बेल्ट का निशान लग जाएगा, ठीक है जी। अब जो है हम नी लेंथ तक का निशान लगाएंगे। तो जो हमारी लंबाई है हमारी नी लेंथ तक की वो है सेवनटीन इंच, सत्रह इंच। तो देखिए सत्रह इंच पर जो है मैं इस तरह से ऐसे निशान लगाऊंगी और एक इंच मैं इसमें और ऐड कर दूंगी मार्जिन के लिए, हाफ इंच नीचे से सिलाई में जाएगा और हाफ इंच ऊपर से। तो देखिए अट्ठारह इंच पर हमने एक तरह से जो है दोनों साइड निशान लगाना है। और अब इन निशानों को भी जो है मैं आपस में इस तरह से ऐसे मिला दूंगी, ये देखिए इस तरह से। तो जी ये जो है हमारी लंबाई का निशान हो गया, ठीक है जी।
अब हम जो है कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर का निशान हम हिप के अकॉर्डिंग लगाते हैं। जितनी भी हमारी हिप होती है उसको चार से डिवाइड करते हैं और तीन इंच हम ऐड कर देते हैं उसमें, क्योंकि गरारा थोड़ा लूज़ ही अच्छा लगता है। तो जो मेरी कम, जो मेरी हिप है वो है यहाँ पर चालीस, तो चालीस को चार से डिवाइड करेंगे तो आएगा दस, और तीन इंच मैं लूजिंग के लिए ऐड कर रही हूँ। तो देखिए थर्टीन यानी कि तेरह इंच पर जो है मैं इस तरह से ऐसे यहाँ पर निशान लगाऊंगी। तो जी इस तरह से जो है हम थर्टीन इंच पर यहाँ पर निशान लगा देंगे। अब थर्टीन इंच का ही ना यहाँ पर हम एक बॉक्स बना लेंगे। और अगर आप अगर आपको ज़्यादा लूजिंग नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर जो है दो इंच मार्जिन भी जो है ऐड कर सकते हैं, बट मुझे लूजिंग चाहिए तो इसलिए मैंने तीन इंच मार्जिन ऐड किया है। तो देखिए अब तेरह इंच का मैंने यहाँ पर एक बॉक्स बना लिया है इस तरह से, और अब इसको भी जो है हम इस तरह से ऐसे जो है मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से सारी लाइंस को हमने ऐसे मिला देना है। तो जी अब जो है इसके बाद हम जो हमारा क्रोच एरिया होता है ना, आसन होता है, हम उसका निशान लगाएंगे। तो आसन के लिए जो है हम जो हमारा ये ये वाली लाइन आ रही है आसन वाली, इससे आगे हमने दो इंच पर ऐसे निशान लगाना है, एक इंच पर बीच में ऐसे तिरछा निशान लगाएंगे हम, और इस निशान को जो है, इस निशान के अकॉर्डिंग जो है हम इस तरह से ऐसे शेप दे देंगे।
और अब जो है हम घुटने की गोलाई यानी कि राउंड नी का निशान लगाएंगे। तो जो मेरी राउंड नी है टोटल हो रही थी बीस, तो उसको मैंने दो से डिवाइड किया तो आया दस, तो उसमें मैंने जो है दो इंच और ऐड कर दिया लूजिंग के लिए। तो देखिए बारह इंच पर मैंने निशान लगाया है। और अब इस निशान को जो है इस तरह से ऐसे तीर तिरछा कर कर हमने ऐसे मिला देना है, ठीक है जी। और अब जो है हम इसकी कटिंग कर देंगे। जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं सिंपली जो है हमने वैसे वैसे ही इसकी कटिंग कर देनी है।
तो जी हमने कोई भी जो है मार्जिन वगैरह का जो है कपड़ा नहीं छोड़ना है क्योंकि ऑलरेडी हमने इसमें ऐड कर लिया था। और अब जो है हमारा नीचे का घेरा जो होगा ना उसकी हम कटिंग करेंगे, ठीक है जी।
तो जी अब जो है हमने इसका घेरा भी कट कर लिया है। घेरा हमने किस अकॉर्डिंग कट किया है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। हमने ना सिर्फ सीधी सीधी इस तरह से ऐसे लेयर्स कट कर लेनी है बारह बारह इंच की, ठीक है। और इसकी लंबाई हमने किस अकॉर्डिंग रखनी है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। जो आपकी ये वाली लेंथ होगी ना नी वाली, इस लेंथ से आपने डबल जो है इस वाली लेयर को रखना है और इस वाली लेयर से डबल आपने जो है इस वाली लेयर को रखना है, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, जो ये हमारी ट्रायंगल वाली लेस होती है ना, मैं इसका यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो लेस लगाएं, ना चाहें तो ना लगाएं, वो आपकी अपनी मर्जी है। तो मैं क्या करूंगी, सबसे पहले ना मैं ये वाली लेस लगा लूंगी। तो मैं लेस कहाँ कहाँ लगाऊंगी वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ।
ये देखिए, ये जो हमारा नी लेंथ वाला पोर्शन है इसको हम इस तरह से ऐसे खोलेंगे और नीचे की साइड जो है इसके हमने ये लेस इस तरह से लगानी है, ठीक है जी। ये देखिए इस साइड और फिर जो हमारी लेयर है उसके नीचे वाली साइड और जो हमारी तीसरी लेयर है उसके भी नीचे वाली साइड। तो चलिए अब हम इसको लगाते हैं। तो जी ये देखिए, ये हमारा जो है नीचे वाला साइड है, इसको हमने सीधा रखना है इस तरह से ऐसे। ये देखिए राउंड नी वाला साइड, और जो हमारी लेस है उसके जो ट्रायंगल्स है ना उसको हम ऊपर की साइड रखेंगे ऐसे, और करीबन जो है हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमने इस तरह से ऐसे लेस को रखना है। और ट्रायंगल के बीच में, मतलब जितने ट्रायंगल आपने ऊपर की साइड दिखाने हैं ना लेस के, उसके बीच में आपने इस तरह से ऐसे सिलाई लगानी है। तो देखिए अब पूरा जो हमारा ये है इस पर हम इस तरह से ऐसे पूरे पर जो है सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, और ये कुछ इस तरह से दिखेगी। अब हमने इसको इस तरह से ऐसे पलटते हुए इस पर अच्छे से प्रेस कर देनी है, बिल्कुल इसको बैठाते हुए, ठीक है जी।
तो गाइस देख सकते हैं आप लोग, जो हमने यहाँ पर जो लेस लगानी थी वो मैंने जो है तीनों साइड लेस लगा ली है। अब हमने क्या करना है, जो हमारा ये ऊपर वाला साइड है ना, यहाँ पर हमें अपनी मशीन की जो हमारी सबसे बड़ी सिलाई होती है ना वो लगा लेंगे हम, और यहाँ पर ना हम गैदर्स बनाएंगे। मैंने यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी सिलाई अपनी मशीन की लगा ली है। अब जो है मैं यहाँ पर गैदर्स बनाऊंगी। गैदर्स कैसे बनानी है वो मैं अभी आप लोगों को बताती हूँ। तो जी देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर जो है मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमने क्या करना है, एक धागे को हम इस तरह से ऐसे खींचते जाएंगे तो ये देखिए हमारी इस तरह से जो है ये ऐसे गैदर्स बनती जाएंगी। तो हमने ना इसी तरह से जो है ये देखिए इस तरह
इस तरह से पूरे में गैदर्स बना देंगे अपनी राउंड नी के बराबर, जो हमारा ऊपर वाला पोर्शन है उसके बराबर। आप चाहें तो इसे हाथ वाली सुई से भी कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से जो है हम दोनों लेयर्स में गैदर्स डाल देंगे।
तो अब मैंने जो है गैदर्स दोनों में बना ली है, देख सकते हैं आप लोग, नीचे वाले जो है लेयर में भी और ऊपर वाली लेयर में भी। अब हमने क्या करना है, इस लेयर को जो है हम, जो हमारा ये अपर पोर्शन वाला पार्ट है ना, इसमें हम इसको जोड़ेंगे। तो हमने क्या करना है, इसको देखिए हम इस तरह से ऐसे रखेंगे
ये देखिए, इस तरह से हमने इसको रखना है और ये जो हमारा लेस वाला हिस्सा है ना, इसको हम हम इस तरह से जो है इसके ऊपर ऐसे, ये देखिए, ये जो हमारा लेस वाला हिस्सा है, थोड़ा दूर, इसको इस तरह से जो है हम इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ से जो है इसको ऐसे स्टिच करते जाएँगे।
तो जी, इस तरह से हमने फ़र्स्ट लेयर रखी है और जो हमारा राउंड नी वाला पार्ट है उसको हमने इस तरह से ऐसे रखना है। और ये देखिए, यहाँ से जो है हम इसको स्टिच करते जाएँगे। और करीबन मार्जिन के लिए आपने हाफ़ इंच जो है कपड़ा छोड़ना है, क्योंकि बाद में आप इस पर ओवरलॉक भी तो कराएँगे ना तो उस लिए। तो देखिए, इस तरह से जो है हम पूरे पर इसको इस तरह से ऐसे अटैच करते जाएँगे और आपने अपनी गैदर्स को ना बहुत अच्छे से ऐसे संभालते जाना है, ताकि बिल्कुल एक जैसा दिखे। कुछ भी ऐसा ना हो कि एक जगह आपकी गैदर्स इकट्ठी हो जाए तो आप लोग देख सकते हैं। पूरे पर मैंने सिलाई लगा दी है इस तरह से। तो एक लेयर जो है हमारी जुड़ गई है, ये देखिए, और वो कुछ इस तरह से दिखेगी। मैंने आपको ऐसे फास्ट करके दिखा दिया है, क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है। तो देखिए, एक लेयर हमारी जुड़ गई है। अब जो नीचे की हमारी सेकेंड लेयर थी, उसको हमने जोड़ना है। तो देखिए, उस लेयर को हम इस तरह से ऐसे रखेंगे और अब जो हमारी लेयर है, उसको इसके ऊपर हमने इस तरह से ऐसे रखना है और सिंपली जो है स्टिच करते जाएँगे जहाँ पर हमारी ट्रेंगल वाली लेस आ रही है ना, उसके ऊपर। और गैदर्स को ऐसे आपने संभालना है, देखिए जैसे मैं संभाल रही हूँ, वरना कहीं कहीं पर ना हमारी गैदर्स जो है वो इकट्ठी हो जाती हैं तो फिर वो लुक बहुत ख़राब कर देंगी कहीं कहीं पर बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाएँगी और कहीं पर आपका फैब्रिक जो है वो सिंपल हो जाएगा। तो देखिए अब इसी तरह से संभालते हुए जो है पूरी जो हमारी सेकेंड वाली लेयर है उसको हम स्टिच कर देंगे। तो जी इसी तरह से देखिए मैंने दोनों पौंचों में जो है ये लेयर्स को जोड़ लिया है दोनों को, और वो कुछ इस तरह से दिख रही हैं, देख सकते हैं आप लोग। अब हमने क्या करना है, अब जो हमारा आसन है ना उसको हमने जोड़ना है। तो हमने क्या करना है, दोनों पौंचे से एक एक आसन इस तरह से हम उठाएँगे और सिंपली जो है हमने यहाँ पर ऐसे सिलाई लगाते जाना है। तो चलिए अब हम इस पर सिलाई लगाएँगे यहाँ पर। तो देखिए इस तरह से हमने रखना है दोनों को, और ये सिलते वक्त ना आपने खींचना नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ओरेप कपड़ा होता है तिरछा, तो वो आपका खिंच जाता है और फिर यहाँ पर ना झोल आ जाती है। तो इसीलिए आपने खींचना नहीं है, सिर्फ मिलाते जाना है और सिलाई लगाती जानी है। और सिलाई ना ज़्यादा छोटी रखें ना ज़्यादा बड़ी रखें। तो देखिए एंड पर हम पक्का करेंगे और धागा कट कर लेंगे। अब दूसरी साइड का आसन भी हम सेम इसी तरह से ऐसे स्टिच कर देंगे। शुरुआत में आपने पक्का करना है और दोनों को अच्छे से जो है मिलाते जाना है और इस तरह से जो है हम इसको कंप्लीट करेंगे। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो जी आसन के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए हमने इसका आसन दोनों साइड से स्टिच कर लिया है। अब हमारी जो है लास्ट सिलाई रहती है इसमें, ये देखिए नीचे से हम दोनों पौंचे इस तरह से ऐसे पकड़ेंगे और इनको हमने इस तरह से ऐसे मिलाना है और पूरे में जो है हमने यहाँ से ऐसे पूरी बीच वाली सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे। शुरुआत में हमने पक्का करना है, दोनों को इस तरह से ऐसे मिलाना है और सिंपली करीबन हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से जो है हम इसकी स्टिचिंग करते जाएँगे। मार्जिन इसलिए अच्छे से छोड़ते हैं ताकि हम जो है जब ओवरलॉक कराएँ तो जो है हमारी सिलाई विलाई ना कटे, तो इसलिए आपने मार्जिन अच्छे से छोड़ना होता है।
और ये देखिए, इस तरह से जो है हम इसको पूरा सिलकर जो है कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए, मिलाते जाना है, खींचना नहीं है। खींचेंगे आप लोग तो आपका जो है पहुंचा दूसरे पहुंचे तक आते आते आपका छोटा बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए आपने सिर्फ मिलाते जाना है और आप लोग देख सकते हैं कि मेरी लेयर टू लेयर कितने अच्छे से मिल रही है। तो जी, इसी तरह से जो है पक्का कर कर जो है हम सिलाई को कट कर देंगे। और अब ये किस तरह से दिखेगा वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ।
तो गाइज अब हमने इसको बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है। अब हमने यहाँ पर सिर्फ इलास्टिक लगानी है। तो हमने क्या करना है, ये रही हमारी इलास्टिक, इसको हमने यहाँ पर लगा देना है, ठीक।
तो गाइज मैंने जो है इलास्टिक इसकी लगा ली है। इलास्टिक लगाकर मैंने इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि मैंने सेपरेट वीडियो बहुत सारे बना रखे हैं, तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लेना। और ये है इसका फाइनल लुक। और अभी मैं जो है आपको इसको वेयर करके भी दिखाऊंगी कि किस तरह से दिखेगा। और आप मुझे Instagram पर जरूर फॉलो करिए, क्योंकि जब भी, भी मैं मेरी बनाई हुई ड्रेसेस पहनती हूँ तो उनकी जो भी रील्स वगैरह होती है, फोटोज होती है, वो Instagram पर जाते हैं। तो आप लोग मुझे Instagram पर जरूर फॉलो करें। मेरा Instagram हैंडल है Neha fashionholic dot zero nine. तो गाइज हमारा जो गरारा है वो बनकर तैयार है और आप लोग देख सकते हैं कि कितना खूबसूरती से जो है बनकर तैयार हुआ है। I hope कि आप लोगों को जो है आज का वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।